Assalamualaikum। आज की रेसिपी है पेशावरी चरसी चिकन की। एक ज़बरदस्त और फ्लेवरफुल डिश है जो पेशावर की स्ट्रीट से इंस्पायर हुई है। इसमें मसालेदार फ्लेवर और जूसी चिकन का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। अगर आपको स्पाइसी और डिलीशियस रेसिपीज़ पसंद हैं तो ये रेसिपी आपके लिए परफेक्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं चरसी चिकन बनाना। चरसी चिकन बनाने के लिए हम एक Cooking पैन लेंगे और उसमें हम 200 ml vegetable oil डालेंगे और उसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें चिकन के पीसेस डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर 700 ग्राम चिकन लिया है और अब हम इस चिकन को कलर चेंज होने तक पकाएंगे। और जब इस चिकन का कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें थ्री टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और उसे भी हम मिक्स करते हुए पकाएंगे। इसके बाद अब हम इसमें चार हरी मिर्चें डालेंगे जो कि मैंने रफली चॉप कर ली हैं और इसको भी मिक्स करते हुए पकाएंगे। अब हम इसमें वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और वन एंड द हाफ यानी कि डेढ़ छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक हम इसमें इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि अभी हमें इसमें टमाटर डालना है, तो टमाटर के खट्टेपन की वजह से नमक जो है वो थोड़ा सा हमें ज़्यादा डालना पड़ता है। तो अब हम इसमें 700 ग्राम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। ये मैंने 700 ग्राम टमाटर लिए थे और उन्हें मिक्सी में मैंने ग्राइंड कर लिया था। अब ये ग्राइंड की हुई टमाटर की प्यूरी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इस रेसिपी में टमाटर और चिकन दोनों की क्वांटिटी बराबर रहेगी। जितना हम चिकन लेंगे उतना ही हमें टमाटर की प्यूरी लेना होगी। टमाटर की प्यूरी और चिकन को हम अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और उसके बाद हम इसको कवर कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे 10 से 12 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे और इसे हम बीच-बीच में थोड़ा सा अलट-पलट करके पकाएंगे। तो 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और अब हम इसको देखते हैं। ये देखिए हमारा चिकन अब भूनने के लिए तैयार है। अब हम इसको भूनेंगे और हम इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि ये जो ऑयल है ये सरफेस पर आ जाए। हमें इसे तब तक भूनना है।
ऑयल सेपरेट हो चुका है और अब हम इसमें हरा धनिया और जूलियन कट अदरक ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए, चलाते हुए पकाएंगे। तो लीजिए, चर्सी चिकन बनकर तैयार हो चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस chicken को अब हम सर्व करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये चर्सी चिकन की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक इसको ज़रूर दीजिएगा और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स में इसको शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।